आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, हमारे सामने प्रश्न है, y बराबर sin x का हमें ग्राफ खींचना है। तो इसका ग्राफ बनाने के लिए हम क्या कर सकते हैं, यहाँ से देखते हैं दोस्तों, y क्या है, sin x का फलन है। तो हम यहाँ पे x का मान रखते हैं और यहाँ y बराबर sin x का मान रख आते मिलते जाएगा। तो x बराबर पाई बटा दो के लिए sin x का मान कितना हो जाएगा, sin पाई बटा दो होता है एक। इसी प्रकार x का मान जब हम पाई रखेंगे तब क्या आ जाएगा, sin x का मान शून्य। फिर जब तीन पाई बाई बटा दो रखेंगे तब क्या आएगा, ऋण एक, और पुनः दो पाई पे रखने पे क्या आ जाएगा, शून्य। तो इन मानों की सहायता से हम इसे इसका ग्राफ बनाते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे इसका मान शून्य पे कितना होता है, शून्य। उसके बाद पाई बटा दो पे कितना होगा, दिया गया हमें एक। तो इसका ग्राफ इस प्रकार से बनेगा, पाई बटा दो पे एक। उसके बाद पुनः पाई पे कितना मिल रहा है हमें, पाई पे आ जा रहा है शून्य। उसके बाद पुनः तीन पाई बटा दो पे कैसा आ रहा है ये, ये मान होगा ऋण एक। उसके बाद फिर पुनः शून्य। इस तरीके से हमें एक ग्राफ प्राप्त हो रहा है। तो इस ग्राफ की विशेषताएं क्या हैं दोस्तों, इस ग्राफ में इसका अधिकतम मान है एक और न्यूनतम मान है ऋण एक, और कुछ स्थानों पर इसका मान देखिए यहाँ पर शून्य है। तो दोस्तों x पाई रखने पर हमें मान कितना मिल रहा है यहाँ से, तो यह ग्राफ जो बनेगा वो किसका ग्राफ होगा, y बराबर sin x का। जो विभिन्न x के विभिन्न मानों के लिए हमें y बराबर sin x बराबर विभिन्न मान प्राप्त होंगे। तो हम यहाँ से इसका ग्राफ बना सकते हैं। इसके ग्राफ में कुछ अहम बातें मैं बताता हूँ आपको, जैसे कि इसके एक संपूर्ण चक्र में, मतलब पूरे 360 अंश घूमने पर इसका मान पुनः शून्य आ जाता है। एक पूरा चक्कर लगाने पर ये उसका मान कितना हो जाता है, शून्य। पाई पर अर्ध चक्र पर भी इसका मान शून्य रहता है। इसका आयाम का मान कितना है दोस्तों, इसका आयाम कितना है, अधिकतम आयाम एक है, इसका अधिकतम आयाम एक है। और ये दूरी को हम क्या कहते हैं, इसे कहते हैं हम एक संपूर्ण चक्र। इसे हम क्या कहते हैं, एक संपूर्ण चक्र। तो इस तरह से इसका मान, इसका ग्राफ बन जाएगा। धन्यवाद दोस्तों, आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई हो।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।